इस वीडियों डिसकस करेंगे कि अगर आपने गूगल फॉर्म्स में कोई टेस्स क्रेट किया है और जो भी स्टूडेंट्स है जिनको भी आपने फॉर्म सेंड किया किसी भी तरह का देखिये फॉर्म हो सकता है मैं यहां पर एक टेस्स की ऐग्जांपल ले रहा हूं तो वह कैसे पता लगेगा कि कौन से student का record कैसे और वो result कहां पर show होगा तो सबसे पहले आप क्या करेंगे अपनी email ID login कर लेंगे login करने के बाद यहाँ 9 dots में जाएंगे यहाँ पर google drive पे यहाँ drive पे click कर देंगे उसके पास आपका drive open हो जाएगा यहाँ पर तो आप क्या करेंगे यहाँ पर देखेंगे आपका बहुत सारा data हो सकता है तो यहाँ पर आप देखेंगे आपका form कौन से यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ आ रहा है you edited in a past week यहाँ भी यहाँ भी जो भी आपका form है आप उसको open कर लीजे like मुझे यह form देखना है इस पर आप right click करेंगे right click करने के बाद आप यहाँ पर जाएंगे open with और google forms तो जब इसको google forms के साथ open करेंगे तो यहाँ पर देखें यह open हो गया तो यहाँ पर हम देखते हैं यह students ने attempt किया यह नहीं किया फिलाल यह यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ response आ रहा है responses पर आप देखेंगे students ने attempt किया तो फिलाल यह form नहीं किया तो मैं दूसरा यहाँ से देखता हूँ plus two का तो यहाँ से open with में जाएंगे गूगल फॉंस में जाएंगे तो इसको मैं close कर रहेता हूँ जो पहले वाला था तो देखें जब मैंने यहाँ पर click किया responses में गया तो यहाँ पर आपका कोई अभी तक response नहीं आ रहा क्यों नहीं आ रहा क्यों नहीं आ रहा है यहाँ पर total जतने questions थे वो यहाँ पर आएंगे यहाँ total जतने आपके student है उनके नाम देखे one-a-one show कर रहा है उनके response एक response दो response सहां देखे सारे नाम शो कर रहा है जिन्होंने response दिये थे लेकिन आपको कैसे पता लगेगा जो पूरी detail है जो आपका question paper था जो भी आपने objective type जाए subjective type paper डाला था तो उसके लिए यहाँ देखे questions है responses है responses बे क्लिक करके आ रहा है कि 47 जो students आनों नहीं यह attempt किया exam individual में जाएंगे आप यहाँ पर आप one by one checker सकते हैं देखे यह से first person student यह है यहाँ से next किया यहाँ पर next करेंगे आप यह जो next बटन है इससे second आ जाएगा next करेंगे यहाँ पर third आ जाएगा आप देख सकते हैं नीचे उसके detail भी change हो रही है आप देख सकते हैं सारी जो यह ऐसे backup रखना है या ऐसे किसी को send करना है ऐसे record रखना है फो future use आप क्या करेंगे यहाँ से print option पर click करेंगे print response पर गलती पर भी delete मत click कर देना अगर आपका data delete हो गया तो recovery फिलाल बहुत tough होती है इसकी आपको पहले से बता दूँ फिलाल आप print response पर click करेंगे जब आप print response पर click करेंगे तो आपका सारा जो यहाँ पर form है आपका show करेगा a to z save as PDF यहाँ पर आजएगा आप उसको save as PDF save कर सकते हैं बच्चे के नाम के recording कर सकते हैं class के recording यहाँ पर देखिए बच्चे की class plus two arts है यहाँ पर पूरा उसका recorder जो जो उसने attempt की हैं यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर यहाँ पर जो भी डिटेल आउसकी यहां से save करेंगे save करने के बाद यहाँ पर यहाँ पर इसको location देना चाहते है location दे दीजिए तो ऐसे जैसे example के लिए roll number इसका one था मैंने one देकर यहाँ पर एक folder create कर लिया folder का नाम दे दिया जैसे यह 12 है तो मैंने इसको open किया record save कर दिया तो ऐसे आप सारी record save कर लेंगे अगर save नहीं करना excel file open करना है तो यहाँ पर देखिए यहाँ टॉप पर spreadsheet का option आ रहा है create spreadsheet इस पर क्लिक कर यह create new करना चाहते है existing में करना चाहते है आपकी need है मैं new करना चाहता हूं तो create पर click किया new पर select करके तो यहाँ पर Google जो है यहाँ Google sheets की help से यहाँ आपकी sheet open करेगा online ही यहाँ पर देखिए पूरा record आ रहा है बच्चे का यहाँ पर कितने time पर कौन सी date course ने attempt किया timing कौन से for example 1 p.m. पर पहले बच्चे ने किया 29 seconds और 29 minutes 7 seconds बच्चे के नाम आ रहे हैं सभी के यहाँ पर father same आ रहे हैं उसकी stream आ answers आ रहे हैं जो बच्चोंने सारे answers attempt की हैं तो आप इसको यहाँ file में जाकर यहाँ से इसको import भी कर सकते हैं किसमें करना download में जाहिए as a word file कर सकते है excel file कर सकते हैं और as a PDF भी कर सकते हैं it depends on you कि आप कौन सी sheet में इसको convert करना चाहते हैं so काफी ज्यादा useful है because google drive में तो चलिए आपका save है लेकिन आपने keyword किसी other person को show करना होता है तो आप by using this method इसका print down निकालके भी रख सकते हैं otherwise आपके आप था तो उसमें जतने भी नए student के बच्चे थे जन्होंने form फिल किया तो सभी का record मैंने ऐसे ही देखा था conscious stream थी सब कुछ जतने यहां पर admissions नहीं हुए थे यहां उनका total numbering आगी और बाकी सारी detail आगी जो form में थी जैसे मैंने आपको सारे step शो किये so friends काफी जादा useful method है करके देखिए कोई भी problem आते है किसी भी तरह की in google forms कैसे create करें कैसे editing करें problem आ रही है नहीं खुल रहा या उसका कोई आपको data में entry में या saving में problem आ रही है तो वो सारा आप comment box में comment करके हमसे पूछ सकते हैं thank you friends for watching this video and for your available time